आपका स्वागत है मैं हूँ अखिल जांगी चलिए रुप करते खबरों की तरफ रास्तान समय देश भर में आज मेडिकल में परवेश के लिए नैसनल एबिलिटी एंट्रेस टेस्ट नीट परिक्ष्या का आयोजन किया गया इस परिक्ष्या में देश भर की 16 लाग छात्रों ने अपना रेजिस्ट्रेशन कराया था देश में आज दो पहर दो बज़े से स्याम पांच बज़े तक नीट परिक्ष्या का आयोजन हुआ यह परिक्ष्या MBBS, BDS, BHMS, BYMS, BUMS, BVSC और चैनित BSC नर्सिंग कोलेज के पाठ्य कर्मों की करीब 1,4,000 सीटों के लिए हुई परतिस्ठित, मेडिगल कोलेज, एम्स और जिपमेर में परवेश भी इसी परिक्ष्या के माद्देम से होंगे National Testing Agency, NTA की ओर से ये परिक्ष्या करवाई जा रही है जैपूर सहित, परदेश में 279 केंद्रों पर इस परिक्ष्या गाज आयोजन हुआ पर एक साल पूरा मिल गया, वेसे टाइम वह अच्छा मिला और वेसे घर पे रहे तो फिर थोड़ा मावल भी घर से साम बढ़िया मिला जो त्यार ही बढ़िया हुई पहले क्यात थी न, मही में एक्जाम होती थी और इस बार ज्यादा मिल गया, पिछली बार भी मैं ड्रोप पर बचाओं, एक बार ड्रोप कर चगाओं मैं, पिछली बार एक्जाम दी मैंने लेकिन इस बार क्या है ना पिछली बार भी थोड़ा ज़्यादा टाइम था इस बार भी एक्स्टर टाइम मिल गया तो benefit तो है उसमें तो कोई वो नहीं है लेकिन थोड़ा mentally pressure हो जाता है कोटा जिली के थाना बुड़ादित के मंदावरा चोकी परभारी परमोद कुमार मीना को कोटा गरामिन एस पी सरद चोदरी ने आमजन से मिली सिकायतों के आधार पर लाइन हाजिर कर दिया मंदावरा चोकी एरिया में लगातार अवेद गती वीडियों परवान चड़ रही थी जिसको लेकर आमजन में चोकी परभारी के परती काफी आक्रोस था गरामिनों ने बताया कि चोकी परभारी का आमजन से अच्छा वेवार नहीं था जिसके चलते उन्हें लाइन हाजिर किया गया दोसा जिले के बांधिकुई में पर्थम डिजिटल आगन साला पर्थम ओपन स्कूल के बैनर तले एंजियो ने मागया का बास में कारेशाला आयजित की एंजियो ने बस्ती के बच्चों को पाँच-पाँच का ग्रुप बनाकर टेबलेट फोन भेट किये इस मोगे पर किरितपूरा गाओं की सरपंच ने इस कारिय की सरहना की उन्होंने कहा कि बच्चों को टेबलेट फोन मिलने से पढ़ाई के परती बच्चों में भावना जागरित होगी स्री गंगानागर जिले के अनूप गट उपखंड मुख्याले पर किसानों की महा पंचायत ने सिचाई पानी को लेकर स्युक्त किसान मोर्चा के नेतरत्वे में बैठक का आयजन किया किसानों ने सरकार के खिलाफ विरोध परदशन जताया बैठक में आईजी एनपी के पर्थम चरण में सिचाई पानी की मांग को लेकर रणनिती बनाई गी अजमेर जिले के नसीराबाद कंटोनमेंट बोर्ड के अधीन रहने वाले लोगों को चाउनी परिशद के उच्चा अधिकारियों के निर्देश पर बड़ी राहत मिली है रक्सया मंत्राले और सदन कमांड पूने के उच्चा अधिकारियों के निर्देश पर एक विसेश पोर्टल शुरू किया गया है जिसके चलते क्षेतर में गंदगी, आवारा जानवर, आवारा कुत्तो, सारवजनिक लाइटों के बंध होने, पेजल समस्या, अतिकर्मन, किसी भी समस्या से परेशान लोग पोर्टल पर सिकायत कर सकते हैं दिकायत करते ही तुरेंट चावनी परिशद के अधिकारियों तक पहुँच जाएगी और उसका समाधान करना चावनी परिशद अधिकारियों का दाईत्व होगा इस एप से घर बैठे समस्या का समाधान हो सकेगा इचावनी पोर्टल एवम एप जो है वो शुरू किया गया है और ये रक्षा मंतराले का प्रोजेक्ट है जो कि पूरे देश की सभी चावनी परिशदों 62 चावनियों में इंप्लिमेंट किया जा रहा है इसमें जो में परपस है जो में कारण है इसको इंप्लिमेंट करने का वो ये कि लोगों को ओनलाइन सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड कि रही जा सके हर वेक्ति को कारेल आने की जुरुद ना पड़े और मान लिज़े उसकी कोई शिकायत है उसको कोई ट्रेट लाइसेंस चाहिए वर्थ और रेजिस्टेशन से रिलेटेट कुछ काम है उसको ट्रेट लाइसेंस लेना है उसको जो है सेनिटेशन से रिलेटेट किसी प्रोबलम के आरेम बताना है शिकायत दर्ज करानी है तो इलाज और सहयूग के लिए केम्प लगाया गया। केम्प का उधगाटन कुलदीप इंदोरा सचिव अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी ने किया। इंदोरा ने आमजन और कॉंग्रेस जनों से बच्ची के इलाज के लिए बढ़ चड़ कर सहयूग देने का आखवान किया। सिरिकंगानगर जिले के पदमपूर के गाउं भैत्तर एल एनपी में एक वेक्ती ने अपनी पत्नी और उसके प्रेमी से प्रेशान होकर कीटना सक पी लिया। इलाज के दोरान उसने दम तोड़ दिया। प्रेशान मरतक पती ने मरने से पहले एक वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया। ताकि मरने के बाद उसकी पत्नी और पत्नी के आसिक पर कारवाई हो सके। मरतक के चाचा की और उसे दोनों के खिलाफ मामला दर्च करवाया गया है। मामले की जाच स्रीकरनपूर डियेसपी सुरेंदर सिंग राठोड कर रहे हैं। मेरी ग्राड तंग भूर और राकेश बंपूर पूतंक रखियो एक कारव मैं आसिप्रे भी अंगजमों बार दोन्यों है और खोड़ खोड़ूरा मेरे चाचा था और चाची और राकेश उनके दोनों के मतलब प्रेम नजय समन थी और उन्होंने दो तीन बार उनको प्रे प्रेटा भी प्रेशान भी किया उनकी जो दर्मपतनी है सुमंदेवी और एक चौंस्ट लैन पी गाउं का व्यक्ति है राकेश बिसनोई उनके बीच दोनों के बीच अवे समन थे और उनके चलते उनके साथ कल्वराम जी के साथ मार पीट भी कही गई थी उन्होंने दो त कि इतना शक दवा पी ली जिस करन उनकी मोत हो गई है अगर वीच दिन भी लग सकते हैं अगर हो भी गई तो इनको ले जाएंगे और गंटे बाद में ये कच्ची जमान पर आ जाएंगे फिर इसका क्या बनेगा उसके बाद में किरप्रयाव होगी है डिप्टी साभ आएं किया गया कैंप में चोमुक शेतर के आसपास के लोगों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया यूई एम के डोक्टर सांतनु सर्मा ने अपनी सेवाएं दी उन्होंने हर मरीज की बहतर ढंग से जाच की जाच के बाद मरीज को उसकी तकलीफ के अनुसार एकसरसाइज बताई और आधुनिक मसीन से सरीर की एकसरसाइज करवाई दोसा जिले के रामगट पच्वारा के स्री कल्यान पदियातरा संग के तत्वा धान में स्री सीतारा मंदिर से 35 ध्वजा पदियातरा कल्यान महराज डिग्गी के लिए रवाना हुई स्री कल्यान पदियातरा संग अध्यक सुमंत सिंग ने बताया कि हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी स्री कल्यान महराज डिग्गी के लिए स्री सीतारा मंदिर से ध्वजा पूजन के साथ पदियातरा रवाना की गई उन्होंने बताया कि सिरी कल्लान डिगीप महाराज की पदियात्रा का रात्री विश्राम कोट खावदा के बालाजी स्मीती भवन में होगा श्री वर्दमान स्थानक वासी जैन स्रावक संग भाद सोडा में नेपाल गोरव परवचन भूशन महासाधवी डोक्र पूजा जोती महाराज साब के सादनीद्दे में परवाधिराज पर्यूशन महापरव के पावन दिनों में धर्म, धान, जब, तप, साधना, आराधना, सामिक, स्वाधाय का अनुठा ठाट लगाया गया। इसने अवेद मादक पदार्थ मामले में चार लोगों को लाई की धानी से गिरफतार कर दो वाहन जब्त किये हैं। जिन में से एक वाहन से मद्देपरदेश से अवेद पदार्थ लाया जा रहा था, वही दूसरे वाहन से स्कोट किया जा रहा था। फिलाल मामले की जात जारी है। जल नहीं पहुंचने से रास्ते में दुरगटना हो जाती है। इसके लिए मुख्यमंत्री को भी ग्यापन लिखा जा चुका है लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई। आमजन को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। स्थाने निवासियों और समीती के पड़ादिकारियों का कहना है कि जल कोई कारवाही नहीं हुई तो जेडिये कारेयले के बाहर परदर्शन करेंगे। सबसे पहले तो सड़क की सड़क बहुत ज्यादा बत से बतर हालत हुए है। ना यहाँ चल पाते हैं। ना लाइट की सुईदा है और ना पानी की सुईदा है। यहाँ मूल भूत सुईदाएं भी नहीं हैं जो एक आम इंसान को जीने के लिए चाहिए। पुलेटिन में फिलाल इतना ही आप देखते रहें एटी पीवी न्यूज।